हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं वर्षा और आपका मेरे channel S V K food vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Potato rice या मसाला पुलाव भी बोल सकते हैं आप इसको। बहुत ही ईजी बनता है और बहुत ही Tasty भी बनता है और सबको बहुत ही पसंद आता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये देखिए, हमने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिए थे, सिंपल नॉर्मल चावल है जिसको हमने आधे घंटे के लिए भिगो कर रखा था और चावल अच्छे से फूल गए हैं, अच्छे से गल गए हैं। तो चलिए यहाँ सब्जियाँ देख लेते हैं। ये देखिए, हमने आलू, टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची ली है बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके। और इसके बाद ये खड़े मसाले लिए हैं, 2 tejpatta है, दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक ये मोटी इलायची है, 4 से 5 काली मिर्ची है और 2 लौंग लिए हमने। यहाँ हमने 3 चम्मच तेल लिया है और तेल को अच्छे से गर्म करके 1 चम्मच जीरा डाल दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे 2 tejpatta, सभी खड़े मसाले में यहाँ पे डालेंगे। तो दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे लौंग और काली मिर्ची, ये देखिए डाल दी है। और अब हम यहाँ पे थोड़ी सी जो मोटी इलायची ली थी एक हमने उसको क्रश करके डाल दिया है। बस इसको 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। फिर हम यहाँ पे डाल देंगे प्याज। प्याज को अच्छा सा ब्राउन कलर आने तक भूनेंगे, क्योंकि प्याज का जो फ्लेवर है जो ऑयल में आएगा उससे चावल हमारे बहुत ही Tasty बनेंगे। तो इसको 2 मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए प्याज में अच्छा सा कलर आ गया। अब हम यहाँ पे डाल देंगे पोटैटो। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे tomato और green chilli. ये देखिए ये तीनों चीज़ें डाल देंगे और अच्छे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। फिर हम यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच नमक। ये देखिए नमक डाल दें ताकि सब्जियाँ जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। ये देखिए बस अब हम यहाँ पे डाल लेंगे बाकी के मसाले, सभी को मिक्स करके अच्छे से। और अब हम यहाँ पे बाकी के मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच haldi powder डालेंगे और 1 चम्मच के लगभग हम यहाँ पे dhaniya powder डाल लेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 2-3 टीस्पून हमने यहाँ पे पानी ऐड किया ताकि मसाले जो है नीचे से चिपके ना, जले ना। और ये देखिए सभी को मिक्स कर लिया है और 2 से 3 मिनट के लिए इसको ढककर पका लेंगे हम। ये देखिए हमें 3 मिनट हो गए हैं और सब्जियां जो है हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं। ये देखिए बस इतना ही इसको सॉफ्ट करना है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे चावल, भीगे हुए चावल जो हमने रखे थे वो चावल यहाँ पे डाल देंगे। चावल को आराम से ही हम यहाँ पे डालना है क्योंकि चावल टूट भी सकते हैं, क्योंकि हमने आधे घंटे के लिए इनको भिगो कर रखा था। बस अब हम यहाँ पे डाल देंगे पानी।
ये देखिए हमने एक कटोरी चावल लिए थे तो उसके लिए हम यहाँ पर दो कटोरी पानी ऐड कर लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हम यहाँ पे चम्मच की मदद नहीं ले रहे हैं क्योंकि चावल जो है टूट भी सकते हैं, इसलिए आराम से सभी को मिक्सअप करना है। आप यहाँ पे अब नमक जो है अपने टेस्ट के according डाल सकते हैं, थोड़ा सा चेक करके, क्योंकि चावल में जो है नमक जो है पकने के बाद लेवल में आता है तो थोड़ा सा तेज़ी डालना पड़ता है। बस अब इसको ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए यहाँ पर आठ मिनट हो गए हैं और ये देखिए चावल पककर बिल्कुल तैयार हो गए हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं रह गया है। और आप देखिएगा खिले खिले चावल बनेंगे इस ट्रिक से बनाएंगे तो। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं रह गया है, चावल बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। इस तरह से बनाएगा बिल्कुल खिले खिले चावल बनेंगे, बिल्कुल नाप के अनुसार बनाइएगा। ये देखिए बिल्कुल पककर बिल्कुल तैयार हो गए हमारे चावल, बहुत ही Tasty बनते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much देखने के लिए।